हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी मेरे साथी, एक बार बता दीजिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सामने फोटो लगी हुई है ममता बनर्जी की, जो कि अभी वेस्ट बंगाल की, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री बनी है, तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी है। लेकिन इस बार कुछ अलग बात यह है कि ये चुनाव हारने के बाद भी मुख्यमंत्री बन गई हैं, मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर कोई पर्सन मुख्यमंत्री की शपथ लेता है वो चुनाव हारने के बाद भी, तो उनको क्या करना होगा कि छह महीने के अंदर अंदर जो सदन है, विधानसभा सदन है, उसकी सदस्यता इनको लेनी होगी। मतलब छह महीने के अंदर अंदर इनको कहीं से चुनाव लड़ना पड़ेगा और उसको जीतना पड़ेगा। अगर ये ऐसा करने में आ, सफल नहीं हो पाती हैं तो फिर इनको अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। तो छह महीने की एक अवधि होती है, उस छह महीने की अवधि के दौरान इनको इलेक्शन लड़ना होगा, इलेक्शन लड़ने के बाद जीतना होगा, तो ये अपने मुख्यमंत्री पद पर कंटिन्यू रहेंगी। तो छह महीने का टाइम होता है। आर्टिकल नंबर जो हमारे संविधान का एक है, 164 है, उसी के अंदर 164 का जो फोर वाला पार्ट है उसके अंदर हमारा इस बारे में बताया गया है कि अगर कोई भी पर्सन छह महीने तक, आने वाले छह महीने तक सदन में अपनी सदस्यता को कंफर्म नहीं करवाता है तो उसको फिर उसके पद से हटा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी होप सो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर इसी तरह की और भी वीडियो आपको चाहिए तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और नीचे मुझे कमेंट करके बताएंगे कि वेस्ट बंगाल के गवर्नर कौन हैं जिन्होंने ममता बनर्जी को शपथ दिलाई है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।